नमस्कार दोस्तों, मैं Vijay Kasana DIGITAL FREE SHIKSHA के YouTube Channel पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, HSSC CET exam को लेकर रोज़ नए नए अपडेट आते हैं, उसी के सिलसिले में एक और नया अपडेट आया है। इसीलिए हमने थंबनेल पर लिखा है कि सरकार ने HSSC CET को बनाया तमाशा। जी हाँ साथियों, देख सकते हैं चेयरमैन साहब ने क्या बयान दिया है सीईटी एग्ज़ाम के बारे में, वो भी बताएंगे। और जो कल या परसों के न्यूज़पेपर में थी कि सरकार यानी कि हरियाणा सरकार और एनटीए की सीईटी एग्ज़ाम को लेकर मीटिंग होने वाली है, प्रतिनिधियों को बुलाया गया है सी एनटीए के, तो वो बैठक जो हुई है उसमें क्या डिसीजन लिया गया है वो भी हम बताएंगे। उससे पहले चेयरमैन साहब ने क्या कहा है वो देख लेते हैं। और आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। यह तय हो चुका है कि संयुक्त पात्रता परीक्षा अब हरियाणा सरकार कराएगी। अभी एनटीए के साथ बैठक कर तिथि और शेड्यूल तय किया जाना है। परीक्षा के बाद पास अभ्यर्थियों की सूची आयोग के पास आएगी, उसी आधार पर भर्ती की जाएगी। यानी कि सीईटी एग्ज़ाम में पास होने के बाद जब कैंडिडेट HSSC के पास आएंगे उसके बाद ही HSSC का काम शुरू होगा। अब जो काम रहेगा वो एनटीए का और हरियाणा सरकार का है, ये बात चेयरमैन साहब ने कही है। तो साथियों, HSSC की तरफ से कंफर्म हो चुका है कि अब ये एग्ज़ाम हरियाणा सरकार लेने वाली है। संयुक्त पात्रता परीक्षा यानी कि सीईटी अब हरियाणा सरकार कराएगी। पास अभ्यर्थियों की सूची HSSC यानी कि हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के पास आएगी और उसी आधार पर भर्ती होगी। परीक्षा सितंबर में संभावित है, लेकिन शेड्यूल को लेकर अभी नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के साथ पेच फंसा हुआ है। पेच किस लिए फंसा हुआ है साथियों? वीरवार को एनटीए के प्रतिनिधियों को बैठक के लिए बुलाया गया था। एनटीए के प्रतिनिधियों को बैठक के लिए साथियों बुलाया गया था। अब इस न्यूज़ में लिखा गया है कि किसी कारणवश एनटीए के प्रतिनिधि बैठक में नहीं आ सके, ये देख लीजिए, जिससे तिथि व शेड्यूल को लेकर फैसला नहीं हो सका। तो साथियों, जो मीटिंग की हम बात कर रहे हैं वो मीटिंग हुई ही नहीं, क्योंकि एनटीए के प्रतिनिधि नहीं पहुंचे। और आपको पता है कि चेयरमैन साहब ने भी इसीलिए कहा था कि एनटीए की तरफ से जो रिस्पॉन्स है वो सही नहीं मिल रहा है, इसलिए हमने सरकार से कह दिया है कि सरकार अपने बेस के ऊपर सीईटी करवाए, एच टेट की तर्ज के ऊपर सीईटी करवा कर और पास अभ्यर्थी हमें सौंप दे, उसके बाद हम आगे की जो भर्ती प्रक्रिया है वो पूरी कर लेंगे। तो साथियों, जब मीटिंग ही नहीं हुई तो फैसला कैसे होगा? एनटीए के प्रतिनिधि क्यों इसको सीरियस नहीं लेके और युवाओं को बार-बार परेशान किया जा रहा है, क्योंकि आज कुछ न्यूज़ आ रही है, कल कुछ न्यूज़ आ रही है, नए नए अपडेट रोज़ आ रहे हैं। और युवाओं से भी एक रिक्वेस्ट है कि वो अपनी तैयारी को डिस्टर्ब ना करें, क्योंकि एग्ज़ाम ज़रूर होगा, आज नहीं तो कल इसकी एग्ज़ाम डेट कभी ना कभी आएगी और जल्दी एग्ज़ाम होगा। जब भी एग्ज़ाम हो तब आपका सिलेक्शन होना ज़रूरी है, ये मायने रखता है।
तो साथियों, जैसे ही एग्ज़ाम डेट से रिलेटेड और कोई इन्फॉर्मेशन मिलती है तुरंत आपके साथ शेयर की जाएगी। अपना महत्वपूर्ण समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।